जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Sagar Gupta, desire to learn में आपका स्वागत है। तो आज हम कवर करने वाले important ranks and index from October to March और काफ़ी प्रिसाइज वे में मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ। ये वीडियो कोई दो घंटे तीन घंटे का नहीं होने वाला है, सिर्फ आपको तीस मिनट देना है और आपके इंपॉर्टेंट RANKS AND INDEX पूरे कवर हो जाएंगे। तो बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं और डॉट्स को भी कनेक्ट करेंगे और समझेंगे कि किस टाइप के क्वेश्चंस आपसे एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देख लेते हैं, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एम एम आर से, जिसे हम बोलते हैं मैटरनल मॉर्टेलिटी रेशो। पहले तो मैं आपको बता देता हूँ मैटरनल मॉर्टेलिटी रेशो होता क्या है। इसमें क्या होता है, नंबर ऑफ मैटरनल डेथ्स, ठीक है। अगर आपसे एग्जाम में पूछ ले कि एम एम आर होता क्या है, इसका फुल फॉर्म क्या है या फिर इसका जो फॉर्मूला क्या है, वो अगर आपसे पूछ ले तो आप बताने में सक्षम रहेंगे। नंबर ऑफ मैटरनल डेथ्स, ठीक है, और नीचे आता है रेशो में रहता है नंबर ऑफ लाइव बर्थ्स, ठीक है, live births multiply by one lakh, ठीक है। तो ये इसका फॉर्मूला होता है ये निकालने का एम एम आर, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं कि बहुत ज़्यादा डिक्लाइन देखने को मिला है एम एम आर में, ये काफ़ी अच्छी बात है। अगर मैं बात करूं भारत का, भारत का एम एम आर पहले था वन ज़ीरो थ्री और अब हो चुका है नाइन्टी सेवन, ठीक है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है, तो अपन इसको थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं डीप में। अगर मैं बात करूं हाईएस्ट एम एम आर स्टेट्स, ठीक है, हाईएस्ट एम एम आर स्टेट्स कौन से हैं, तो वो है कौन से हैं, असम, ठीक है, असम, मध्य प्रदेश और यूपी, ठीक है। असम जिसका एम एम आर है वन नाइन्टी फाइव, सो इसमें वन लाख, वन लाख वुमेन्स में अराउंड वन नाइन्टी फाइव मैटरनल डेथ्स होती हैं, कहाँ पे, असम में, ठीक है। और अब अगर मैं बात करूँ मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश सेकंड नंबर पे जिसमें वन सेवेंटी थ्री और उत्तर प्रदेश में वन सिक्सटी सेवन। तो आपसे पूछ लें हाईएस्ट मैटरनल मॉर्टेलिटी रेशो कौन से स्टेट का है, तो वो है असम का। अब लोवेस्ट भी अगर आपसे पूछ लिया जाए, जो मैंने क्वेश्चन में रखा है, तो best performer with low MMR, ठीक है, वो कौन से स्टेट का है, वो है केरला का। यहाँ पे सिर्फ नाइनटीन डेथ्स होती हैं वन लाख लीव लाइव बर्थ्स पे, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये हो गया अपना एमएमआर से रिलेटेड। और भारत का एमएमआर आप याद रखेंगे नाइन्टी सेवन, जो एक ह्यूज डिक्लाइन देखने को मिला है, ठीक है। दो हज़ार चौदह में ये था वन थर्टी, ठीक है, उसके बाद ये धीरे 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 कम होते हुए नाइन्टी सेवन पे आ चुका है। अब एक और रेजोल्यूशन के बारे में मैं आपको बता देता हूँ कि भारत ने अडॉप्ट किया एक रेजोल्यूशन जहाँ पे ट्वेंटी थर्टी में, ठीक है, ट्वेंटी थर्टी में भारत का जो एमएमआर हो जाएगा वो हो जाएगा सेवेंटी, ठीक है, सेवेंटी पर लैख इन, है ना। तो ये आप अब समझ गए होंगे।
तो ये मैंने बहुत अच्छे से आपको समझाने की कोशिश करी है। तो केरला बेस्ट परफॉर्मर है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। In 2022 global food security index report what is the rank of India? Bharat की रैंक क्या रही? पहले तो मैं आपको बताता हूँ कि ये इंडेक्स लॉन्च कौन करता है, कौन रिलीज करता है। तो इसे रिलीज किया जाता है ब्रिटिश वीकली द इकोनॉमिस्ट के द्वारा, ठीक है। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है but global food security index काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं कौन सी कंट्री ने टॉप किया, पहले देख लेते हैं वो कंट्री, तो वो है फिनलैंड, ठीक है। हैप्पीनेट, हैप्पीनेस इंडेक्स में भी यही कंट्रीज टॉप करती हैं, फिनलैंड, आइसलैंड और नॉर्वे वगैरह, ठीक है। तो सेकंड पे कौन सी रही? आइलैंड, और थर्ड पे कौन सी रही? नॉर्वे, ठीक है। तो ये हो गई तीन कंट्रीज, ठीक है, टॉप थ्री की। अब भारत का क्या स्थान रहा वो मैं आपको बता देता हूँ। भारत रहा सिक्सटी एट्थ नंबर पे, तो ये रैंक आप याद रखेंगे, आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाने की चांसेस हैं, ठीक है। और अगर मैं एक बहुत बड़ा इंप्रूवमेंट हुआ है अफ्रीका की रैंकिंग में, ठीक है, अफ्रीका की रैंकिंग में बहुत बड़ा इंप्रूवमेंट हुआ है। साउथ अफ्रीका जिसके तीन कैपिटल्स हैं, वो पहले सेवेंटीथ रैंक थी जिसकी, और वो आ गया है फिफ्टी नाइन्थ रैंक पे, ठीक है, फिफ्टी नाइन्थ रैंक पे आ गया है। तो ये एक बहुत, बहुत बड़ा चेंज हुआ है अफ्रीका कॉन्टिनेंट में, तो ये भी आप ध्यान रख सकते हैं। और बस इसमें आपको ये ध्यान रखना है ग्लोबल फूड सिक्योरिटी इंडेक्स की जो फूड रहता है, ठीक है, वो के, किस तरीके से सिक्योर है या नहीं है, उस हिसाब से ये रैंक दी जाती है। तो फिनलैंड में सबसे ज़्यादा सिक्योर है और भारत है सिक्सटी एट नंबर पे, ठीक है। नेक्स्ट अपन देखते हैं। सो नेक्स्ट है what is the rank of India in advertising market in 2023, ठीक है, ये 2023 से है तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। So India to become eight largest advertising market in 2023। जैसा कि आपको पता है कि बहुत ज़्यादा एडवर्टाइजिंग का जो मार्केट है भारत में बढ़ रहा है। जैसे कि आपको पता है आईपीएल, आईपीएल के बीच में जो एडवर्टाइजिंग आते हैं वो काफ़ी ज़्यादा पैसा लेती है, है ना। तो ये एक बहुत बड़ा एक ग्रुप है और ये एक एडवर्टाइजिंग मार्केट ये इंडिया में बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है। तो 2023 में जो भारत का एडवर्टाइजिंग मार्केट है वो एट्थ नंबर पे आ जाएगा, ठीक है, एट्थ नंबर पे आ जाएगा। और किसको सरपास कर देगा? ये कर देगा ब्राज़ील को सरपास, ठीक है। एक बार इस टाइप का क्वेश्चन पूछा था कि कौन सी कंट्री को सरपास कर देगा और बन जाएगा Bharat this this kind of this. तो सरपास अगर कर रहा है ना कोई सी कंट्री को तो वो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत से ही रिलेटेड है, सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स, ठीक है। सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स पहले तो मैं आपको बता देता हूँ ये क्यों दिया जाता है, किस कंपोनेंट्स पे दिया जाता है। तो ये दिया जाता है कि आपके स्टेट में या डिस्ट्रिक्ट में कितना फ्रीडम है, ठीक है, आपकी चॉइस पे ध्यान दिया जाता है, आपके शेल्टर पे, वाटर एंड सैनिटाइजेशन आपके डिस्ट्रिक्ट या स्टेट में कैसा है, तो इस बेसिस पे ये RANKS दी जाती हैं, सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स, ठीक है। तो अगर मैं आपसे बात करूं कि टॉप किसने किया है स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी में, तो वो किया है पुडुचेरी ने, ठीक है, पुडुचेरी ने टॉप किया है। और सेकंड पे कौन रहा? सेकंड पे रहा कौन?
जिसमें सेकंड पे रहा लक्षद्वीप और गोवा थर्ड पे, ठीक है, लक्षद्वीप और थर्ड पे रहा गोवा। तो ये आप ध्यान रखेंगे, बस आपको ये ध्यान रखना है पुडुचेरी हाईएस्ट एसपीआई स्कोर किया है, तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। और लोवेस्ट किसका है? लोवेस्ट है झारखंड का, ठीक है, लोवेस्ट है झारखंड का और सेकंड पे है बिहार का, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप ध्यान रख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और पुडुचेरी का आप स्कोर भी अगर आप याद रखना चाहें तो sixty point five point nine nine है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है in according to the report Statista. देखो आपने ये स्टेटिस्टा बहुत बार सुना होगा, पहले तो आप ये मुझे बताओ ये एक जर्मनी बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन है। अगर आपसे पूछ लें स्टेटिस्टा इज अ कौन सी कंट्री से ये बिलोंग करती है ये organisation, this is kind of Germany based private organisation. ये प्रोवाइड करती है data and statistics about various issues world wide. जो भी इश्यूज चल रहे हैं या कंपोनेंट्स हैं उन पे ये रिपोर्ट्स या डेटा इशू करती है, ठीक है। तो मिनिस्ट्री ऑफ defence में वर्ल्ड के सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयर है, कितने हैं? 2.92 मिलियन, ठीक है। Around thirty lakhs, thirty lakhs people India में जो मिनिस्ट्री ऑफ defence है उसमें काम करते हैं, ठीक है। Included combined active service personnel, civilian staff, इन सबको मिला के 30 लैक्स हैं, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ी, बहुत बड़ा नंबर है, तो ये है भारत के पास, ठीक है। तो ये रिपोर्ट ने भारत को टॉप नंबर पे रखा है। और सेकंड पे कौन है? सेकंड पे यूएसए, ठीक है, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the rank of India in US News and World Report in the cheapest manufacturing unit, ठीक है। चीपेस्ट मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट की अगर मैं बात करूं कि सबसे सस्ता माल कौन सा देश बनाता है इन द इजी लैंग्वेज, तो इन द इजी लैंग्वेज में मैंने बताया आपको, तो भारत है कौन से नंबर पे, वो है थर्टी फर्स्ट नंबर पे। और टॉप किसने किया है ये इंडेक्स, वो किया है स्विट्जरलैंड ने, ठीक है। स्विट्जरलैंड ने टॉप किया है जहां पे आप जाना चाहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट है इंडेक्स से ही रिलेटेड है, बट ये इस टाइप के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं कि ये आपको दे देंगे और ये कौन सी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ये इंडेक्स या रिपोर्ट दी गई है, ठीक है। तो नीति आयोग ने क्या रिलीज किया, एक रिपोर्ट रिलीज की है कि carbon capture to achieve net zero emission target by 2070, ठीक है। नेट जीरो एमिशन टारगेट हो जाएगा 2070 तक। तो ये किसने दिया है ये कार्बन कैप्चर टाइटल, तो ये दिया है नीति आयोग ने। आपसे पूछा जा सकता है, ये क्वेश्चन आ सकता है आपसे एग्जाम में कि जो एक टाइटल, जो एक रिपोर्ट जिसका नाम है कार्बन कैप्चर, ठीक है, कार्बन कैप्चर एक रिसेंटली एक रिपोर्ट आई है, वो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा दी गई है, तो वो दी गई है नीति आयोग के द्वारा। इस टाइप के क्वेश्चंस आपको कोई नहीं बताएगा, जहाँ पे आप एक क्वेश्चन डेफिनेट, एक क्वेश्चन डेफिनेटली मिस कर दोगे एग्जाम में, बट यहाँ पे आपको सब कुछ मिलेगा अगर अपन Current Affairs से रिलेटेड बात करें तो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सो नेक्स्ट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022। देखिए 2022 की इंडेक्स की जो रिपोर्ट्स हैं वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट ये हंगर वाली है ना, बहुत बार आपसे पूछी जाती है। इससे ऐसा भी पूछ सकते हैं कि कितने इंडिकेटर्स पे ये रिपोर्ट दी जाती है, तो ये चार इंडिकेटर्स पे दी जाती है। अभी अपन आगे डिस्कस करेंगे। तो भारत की रैंक कौन सी रही 2022 में, तो 107 नंबर पे रहा भारत, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। कितनी कंट्रीज में, कितनी कंट्रीज थी, 121 कंट्रीज, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखेंगे। और अगर मैं बात करूं आपसे कि जो मैं आपको बता रहा था जीएचआई के जो स्कोर होते हैं वो चार इंडिकेटर्स पे दिए जाते हैं। एक तो under nourishment, child stunting, child wasting, child mortality, ठीक है। कितना आपके यहाँ बच्चे जो उनका देहांत हो रहा है उस पर दिया जाता है, अंडर नरिशमेंट कितने हैं, तो इन सब चीज़ों पे ये चार इंडिकेटर्स पे ये वर्क करती है और जीएचआई स्कोर दिया जाता है, जिसमें जो इंडिया की जो लेवल है वो बहुत ज़्यादा सीरियस है, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखेंगे। बट आपको रैंक याद रखना है भारत की, तो वो क्या है, 107, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, what is the rank of India in aviation safety oversight ranking, ठीक है। एविएशन ओवरसाइट रैंकिंग में भारत कौन से नंबर पे रहा, तो भारत रहा फिफ्टी फिफ्थ नंबर पे। और अगर मैं बात करूं पहले भारत की रैंक क्या थी, तो भारत पहले था वन हंड्रेड ट्वेल्थ पोजीशन पे, ठीक है। काफ़ी अच्छा जंप दिखाया है भारत ने और अब आ चुका है फिफ्टी फिफ्थ रैंक पे। आपको ये बिल्कुल याद नहीं रखना है कि कौन सी चीज़ ने दिया है, क्या दिया है। अगर एविएशन सेफ्टी से अगर आपको रैंक पूछी जाए तो भारत है फिफ्टी फिफ्थ नंबर पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the rank of India in service trade restrictiveness index, ठीक है। तो आपको ये बताना है एस टी आर आई, ठीक है, एस टी आर आई में भारत कौन से नंबर पे रहा और ये कौन सी ऑर्गेनाइजेशन देती है उसके बारे में भी डिस्कस करते हैं अपन। ओ ई सी डी, ठीक है। आपने ये ऑर्गेनाइजेशन के बारे में अगर सुना है तो मैं बता देता हूँ आपको, organisation for economic cooperation and development, इसमें अराउंड हाँ 38 मेंबर्स हैं, ठीक है। ये फाउंड हुई थी 1961 में और इसका हेडक्वार्टर अगर आपसे पूछ लिया जाए तो इसका हेडक्वार्टर है पेरिस में, ठीक है। पेरिस में इसका हेडक्वार्टर है। वो भारत इसका मेंबर है या नहीं वो आप मुझे बताओगे, तो भारत इसका मेंबर नहीं है। कई बार आपसे UPSC में पूछा है India is the member of OECD और नॉट, ठीक है। तो बहुत बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि रिपोर्ट तो देता है, ये सब देता है, बट मेंबर है या नहीं, तो नहीं है मेंबर, ठीक है। और अगर मैं आपसे बात करूं तो भारत की रैंक क्या रही है, तो भारत रहा फोर्टी सेवन्थ नंबर पे, ठीक है। पहले था फोर्टी एट पे और एक जंप दिखा के फोर्टी सेवन पे पहुंच गए हैं। और कितनी कंट्रीज में ये रैंक हुई थी, ये रैंक हुई थी 50 कंट्रीज में रैंक हुई थी, ठीक है। तो फोर्टी सेवन पे पहुंच गया अपना प्यारा भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the rank of India in quality entrepreneurship ecosystem index. अगर आपसे पूछ लें इंटरप्रेन्योरशिप में जो इकोसिस्टम है भारत में, उसमें किस टाइप्स की क्वालिटी है, है ना, तो आपसे रैंक पूछ लें तो भारत कौन से नंबर पे, भारत है फोर्थ नंबर पे। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रैंक है, अराउंड 51 कंट्रीज में ये रैंक हुई और भारत है फोर्थ नंबर पे, ठीक है। तो ये आप एक नोट डाउन कर सकते हैं कि इंटरप्रेन्योरशिप में भारत कौन से नंबर पे, फोर्थ नंबर पे, फायर पावर इंडेक्स में कौन से नंबर पे, OECD के इंडेक्स में कौन से नंबर पे, तो एक आप अपने शॉर्ट नोट्स बना सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट रिपोर्ट देखते हैं, according to the Hedge with crypto research India emerges seventh biggest nation ready to adopt crypto in 2023। जैसे कि आपको पता है लास्ट टाइम आपसे क्वेश्चन पूछा गया था क्रिप्टो से रिलेटेड, आपसे पूछ लिया था इथेरियम, सोलाना, ठीक है, इथेरियम, सोलाना, इन टाइप से आपसे पूछ लिए थे कि ये सब क्या है, ठीक है। तो ये सब थे क्रिप्टो करेंसी, आपको ऑप्शन में दिया था क्रिप्टो करेंसी है, ठीक है। तो बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज भी हुए थे, तो इस टाइप से क्वेश्चन आपसे क्रिप्टो से पूछा जा सकता है कि भारत कौन सा नेशन बनने वाला है, तो सेवन्थ बिगेस्ट नेशन बनेगा जो एडॉप्ट करेगा क्रिप्टो को इन 2023, ठीक है। बस आपको ये याद रखना है, टॉप पे है ऑस्ट्रेलिया, यूएसए और ब्राजील। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Which state has the lowest performance of responsiveness under RTI Act? इसको स्टार मार्क कर लीजिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए अब आरटीआई, आरटीआई आपको पता ही होगा आरटीआई एक्ट क्या है, इन पे अपन ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे। राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट के बारे में आपको सब पता होगा। तो कौन सा स्टेट है जो मतलब रिस्पॉन्स नहीं करता है अंडर द आरटीआई एक्ट के, ठीक है। तो सबसे कम किसने रिस्पॉन्स किया है? सबसे कम किया है तमिलनाडु ने, ठीक है। ये रिस्पॉन्स ही नहीं करता है ये वाला स्टेट, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रख सकते हैं। सेकंड पे कौन सा है? सेकंड पे है महाराष्ट्र, ठीक है, महाराष्ट्र सेकंड पे है, तो ये चीज़ आप ध्यान रख सकते हैं। और रिपोर्ट किसने निकाली है? Was issued on the performance of information in India, Satark Nagarik Sangathan, ठीक है। तो ये चीज़ आप बस आपको ये याद रखना है, तमिलनाडु बिल्कुल रिस्पॉन्स नहीं करता है आरटीआई एक्ट का, और महाराष्ट्र भी सेकंड नंबर पे तो वो भी नहीं करता है, ठीक है। अराउंड 14% ही ये रिस्पॉन्स करते हैं आरटीआई एक्ट का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट है, ये थोड़ा इंडेक्स से रिलेटेड नहीं है, बट ये मैंने रखा है कि आपको थोड़ा सा इसका आइडिया हो पाए। Which station tops in the dirtiest railway station in India? अगर आपसे पूछ लें सबसे गंदा रेलवे स्टेशन कहाँ का है, तो वो है तमिलनाडु का। तमिलनाडु का कौन सा रेलवे स्टेशन है? वो है पेरुनगलतूर, ठीक है। देखो 5 में से 4 रेलवे स्टेशन तमिलनाडु के जो काफ़ी ज़्यादा गंदे हैं, है ना। इस, ये जो रिपोर्ट आई है according to the Indian railway rail Swachh portal के द्वारा ये रिपोर्ट आई है, तो आप ये चीज़ ध्यान रखेंगे। जिसमें थर्ड नंबर पे एक और है दिल्ली सदर बाज़ार का रेलवे स्टेशन, है ना। तो आप सबको तो पता होगा अगर आप दिल्ली से ये वीडियो देख रहे हैं, अगर आप तमिलनाडु से भी देख रहे हैं तो आपको ये वाले स्टेशंस के बारे में भी पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सो नेक्स्ट इंडेक्स के बारे में बात कर लेते हैं। India surpass which country to become third largest auto market. ठीक है, ऑटो मार्केट, ऑटोमोबाइल मार्केट में भारत कौन से नंबर पे आ जाएगा? भारत आ जाएगा थर्ड नंबर पे, और किसको सरपास कर देगा? सरपास कर देगा जापान को। ठीक है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है और इस टाइप के क्वेश्चन CDS, NDA इन सबको पसंद है। ये पूछ लेते हैं कि भाई किसको सरपास करेगा, तो वो करेगा जापान को। ठीक है, तो वर्ल्ड लार्जेस्ट ऑटो मार्केट में टॉप पे कौन है? टॉप पे चाइना, सेकंड पे यूएसए, थर्ड पे आ जाएगा इंडिया और फोर्थ पे जापान, फिफ्थ पे जर्मनी। ठीक है, तो ये सब चीज़ें आप ध्यान रखेंगे। किसको सरपास करने वाला है? जापान को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट है which city has highest rate of women employment. ठीक है, रिसेंटली अभी ये रिपोर्ट आई थी कि सबसे ज़्यादा वुमेन एम्प्लॉयमेंट कहाँ पे दिया जाता है, तो ये है चेन्नई में। स-, सबको लगा होगा कि बेंगलोर में है, पुणे में है, ठीक है, बट ये टॉप पे है चेन्नई, सेकंड पे है बेंगलोर, पुणे, ये सब बाकी सिटीज़ हैं, बट टॉप पे है चेन्नई, तो आप ये चीज़ ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट देख, सो आज का सबसे important question, according to the Henley passport index what is the rank of India. ठीक है, 80 टू 90 के बीच में ही भारत की रैंक हमेशा घूमती रहती है, तो अगर आपको तुक्का लगाना है तो आप इस बेसिस पे लगा भी सकते हैं। ठीक है, तो इस बार कौन सी रैंक रही है भारत की? तो इस बार रैंक रही है एट्टी फिफ्थ। टॉप किसने किया है? जापान ने। ठीक है, अराउंड 193 ग्लोबल डेस्टिनेशन पे वीज़ा फ्री एंट्री देता है जापान। ठीक है, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हर बार जापान ही टॉप करता है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स। और जो दूसरे पासपोर्ट इंडेक्स आते हैं वो इतने इंपॉर्टेंट नहीं रहते हैं, हेनले का पासपोर्ट इंडेक्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट है which state tops the chart for mobile gaming destination in India. ठीक है, उत्तर प्रदेश ने ये चार्ट को टॉप किया था, अभी रिसेंटली ये न्यूज़ आई थी। और सेकंड पे रहा, यहाँ पे सबसे ज़्यादा गेमिंग खेलते हैं मोबाइल गेमर्स हैं यहाँ पे। अगर आप भी उत्तर प्रदेश में हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आप भी गेम खेलते हैं या नहीं खेलते हैं मोबाइल गेम्स, है ना। सेकंड पे है महाराष्ट्र, सेकंड पे महाराष्ट्र है, थर्ड पे है बिहार और फोर्थ पे है वेस्ट बंगाल। ठीक है, ये रिपोर्ट जारी की गई थी इंडियन मोबाइल गेमिंग रिपोर्ट 2022। ठीक है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट आप ये ध्यान रख सकते हैं उत्तर प्रदेश, आप बस बेसिकली आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। According to the global fire power index what is the rank of India. ये जो देखो, एक हैनले मैंने आपको इंपॉर्टेंट बताया, एक मैंने आपको फूड सिक्योरिटी इंडेक्स इंपॉर्टेंट बताया, एक है ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, क्योंकि मिलिट्री से रिलेटेड है और आप defence का एग्जाम दे रहे हो तो ये इंपॉर्टेंट बेसिकली हो ही जाता है। तो भारत की कौन सी रैंक है ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में? तो भारत है फोर्थ नंबर पे। टोटल कौन कितनी कंट्रीज़ को किया? वन फोर्टी फिफ्थ कंट्रीज़ को इनने टारगेट किया और भारत आ गया है फोर्थ नंबर पे, है ना। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। फर्स्ट पे कौन है? चलो फर्स्ट पे यूएसए, सेकंड पे है रशिया, थर्ड पे है चाइना और फोर्थ पे है अपना प्यारा भारत, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। इसमें देखो क्या क्या बता, बताया जाता है कि मैन पावर आपकी क्या है, land forces, air power, natural resources, naval forces, logistics and financials आप कैसे हैंडल करते हैं। तो ये सब चीज़ों के अकॉर्डिंग ये रिपोर्ट्स दी जाती है। बट ना आपको याद रखना है फोर्थ रैंक रही है प्यारे भारत की। नेक्स्ट देखते हैं। सो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट इंडेक्स है what is the rank of India in international intellectual property index, ठीक है। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स में भारत की क्या रैंक रही, ठीक है। पहले तो मैं आपको बता दूं ये इंडेक्स को रिलीज कौन करता है, आपसे बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। इसको रिलीज करता है यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स, ठीक है। बहुत बार पूछा है, आप इसको हल्के में लेंगे बट आपसे एग्जाम में आपसे पूछ लिया जाएगा W E F, World Bank, I M F, और आपको ये दिया जाएगा यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स, तो आप सोचेंगे अरे ये थोड़ी करता होगा, इसमें थोड़ी दम है, है ना। तो यही करता है US chamber of commerce international IP index, ठीक है। तो भारत की क्या रैंक रही, ठीक है, भारत की रैंक रही फोर्टी सेकेंड, है ना। तो ये आप याद रखेंगे फोर्टी सेकेंड भारत की रैंक रही, टोटल कंट्रीज थी फिफ्टी फाइव, तो ये आप ध्यान रखने वाले हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। टॉप किसने किया? टॉप उसी ने किया जिसने रिलीज किया, ठीक है, यूएस ने टॉप किया, सेकंड पे रहा यूके, तो ये सारी चीज़ें आप ध्यान रखेंगे, और थर्ड पे रहा फ्रांस, है ना। तो ये आप ध्यान रखोगे, बिल्कुल आपको नहीं भूलना है, ये वाले इंडेक्स से आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, which organisation release the ninth women business and law 2023 report. अगर आप इस क्वेश्चन को करने में सक्षम हैं तो डेफिनेटली आप UPSC का भी पेपर निकाल सकते हैं, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन UPSC पूछता है, ठीक है। डायरेक्ट क्वेश्चन दे देगा और आपको समझ में नहीं आएगा कि कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने ये इंडेक्स को रिलीज किया है। तो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन हो सकती है? World Health Organization, W T O, UNESCO, World Bank, ठीक है। आपको ये समझ नहीं आएगा कि कौन सी ऑर्गेनाइजेशन इसे रिलीज कर सकती है, तो इसे रिलीज किया वर्ल्ड बैंक के द्वारा, ठीक है। आपको याद रखना है वर्ल्ड बैंक के द्वारा ये रिलीज किया गया। इसमें आपको रैंकिंग कुछ याद नहीं रखना है। इंडिया का स्कोर रहा 74.4% आउट ऑफ 100, है ना, बट इतना कोई ध्यान नहीं रखना है। वो जो इंडिकेटर्स हैं मोबिलिटी, वर्क प्लेस, ये सारे इंडिकेटर्स हैं वुमेन्स के लिए, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप ध्यान रखेंगे। बेल्जियम, कनाडा और डेनमार्क, इनने आठों इंडिकेटर में टॉप कर लिया है ना। टोटल आठ इंडिकेटर हैं, इनमें टॉप कर लिया बेल्जियम, कनाडा और डेनमार्क ने, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। रिलीज कौन करता है? World bank. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
What is the rank of India in electoral democracy index 2023? ठीक है, इलेक्ट्रल डेमोक्रेसी इंडेक्स में भारत कौन से स्थान पे, आपसे ये पूछा गया है। तो भारत है कौन से स्थान पे, 108th नंबर पे। ये जनवरी की न्यूज़ है तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने आपको बताना सही समझा। और ये कौन से इंस्टीट्यूट के द्वारा निकाली जाती है, V Dem institute in its electoral democracy report, है ना। तो बस आपको ये ध्यान रखना है, भारत है 108 पोजीशन पे। तो अपने इंडेक्स तो सारे कंप्लीट हो गए हैं और जो जो इंपॉर्टेंट्स थे मैंने आपको बता दिए हैं। अब आपको ये जानना है कि कौन सी ऑर्गेनाइजेशन कौन कौन सी रिपोर्ट निकालती है। बस मैंने वर्ल्ड बैंक को रखा है और डब्ल्यू ई एफ को रखा है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम को, क्योंकि इन्हीं से ज़्यादा आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये वाली सारी याद कर लेना, आपसे सारे क्वेश्चंस बन जाएंगे। CDS NDA के तो बन ही जाएंगे। देखिए, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस कौन सी निकालती है, World Bank. World development report World Bank, global economic prospect World Bank, remittance report World Bank, जिस पे स्टार लग जाएगा ना वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Ease of living index World Bank, ठीक है। Indian development update World Bank, ये तो कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। Universal health coverage index World Bank, the service trade restrictive index World Bank, है ना। तो ये हो गई अपनी सारी, ठीक है। वो, वो जो एस टी आर आई की थी, एस टी आर आई वो निकालती है ओ ई सी डी, ठीक है। ये अलग है और वो अलग है, तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, अब वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की बात करते हैं अपन, डब्ल्यू ई एफ की, कि कौन कौन सी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स हैं। Global information technology report World Economic Forum, ठीक है, इंपॉर्टेंट नहीं है। इसमें इंपॉर्टेंट है अपनी एक तो ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस रिपोर्ट, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। और इंक्लूसिव डेवलपमेंट इंडेक्स, ये भी इंपॉर्टेंट है, है ना। और ट्रैवल एंड टूरिज्म अब भी आप ये याद रख सकते हो। बाकी आपको बस ये याद रखना है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम कौन सी रिपोर्ट निकालता है और वर्ल्ड बैंक कौन सी रिपोर्ट निकालता है। हर बार आपसे बेसिकली वर्ल्ड बैंक और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम से ही पूछी जाती हैं और जो न्यूज़ में चल रही हैं वो आपसे पूछी जाती हैं, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। जैसा आपसे वादा किया था कि 25 मिनट के अंदर आपका ये कंप्लीट करवा दूंगा, तो 25 मिनट में भी आपका ये वीडियो कंप्लीट हो गया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत। और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ आप एक लाइक कर सकते हैं और आपके फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं।